नमस्कार दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं अन्बॉक्सिंग फिलिप्स जूसर की, तो मैंने अभी हाल ही में फिलिप्स का जूसर लिया है, जिसे मैंने अभी तक उपन नहीं किया है, मैं आपी के सामने इसे उपन करूँगी और इस वीडियो में हम देखेंगे कि यह कैसे काम करता है, और इससे हम जूस कैसे निकाल सकते हैं, तो जूसर आएगा, उसका जो बॉक्स होगा फिलिप्स का, वह इस तरीके का होगा, पूरा डिस्क्रिप्शन इस बॉक्स के उपर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, 700 पावर की इसमें मोटर लगी हुई है, इसका जो प्राइसिस है, वह 3700 है, तो Amazon पर डिसकाउंट के साथ ही है, आपको 3700 में मिलेगा, चलिए अब इससे खोलते हैं, अंदर एकदम, सेफ पैकेज है, इससे धान से निकालना है बाहर, अंदर से इससे प्लास्टिक से कवर किया गया है, साथ में इसके एक मेरी बुक आई है, जिसके अंदर जूसर के बारे में पुरा डिस्क्रिप्शन दिया गया है, तो ये बुक भी आपके काफी काम आ सकती है, तो अब भी हम इसे साइट में रख देते हैं, उपर का प्लास्टिक कवर हटा देते हैं, सबसे पहले इसका टॉप लिड हटाएंगे, साथ में टैप है, चारों ओर से देखिए, ये जो कंटेनर है जो आपको प्लास्टिक का दिख रहा है, ये पल्प के लिए है, उपर से टेप हटानी है, ये है प्लास्टिक का है, जो कि फ्रूट्स को प्रेस करने के लिए है, सेफ्टी लोग हैं, जो कि नीचे से खुलते हैं, दोनों साइड से, आपको ध्यान में रखना है, ये नीचे से खुलेंगे, टॉप का लिड है, देखिए प्लास्टिक का, ये है ब्लेड है, जिसके द्वारा जूस निकाला जाता है, और ये है सबसे नीचे का, इस तरीके स से इन्हें हमने सभी पार्ट्स को अलग कर लिया है, ये एक छोटा कंटेनर है, इस पर भी टेप लगी हुए है, तो ये नीचे के साइड टेप है, तो इसे हमें हटाना है टेप को, और इसमें पल्प निकलेगा, तो इस तरीके से ये है इसके चूसर के सभी पार्ट्स हैं, जो ऐसे काम करते हैं, इन्हें आपको काम मिलेने से पहले अच्छे से वाश कर लेना है, अभी हम इसे लगाते हैं, सब से पहले पल्प वाला कंटेनर लगाया है, उसके साथ में उपर, फिर इसके बाद ब्लेड, सबसे टॉप का लिड अभी अच्छे से इसे सेफटी लॉक से बन किया और सबसे टॉप से इसे कवर किया तो इस तरीके से जूसर के पार्ट्स को हम अलग करके फिर हमने इसे जोड़ा है तो इस तरीके से ये देखिए ये फिलिपस इसमें बटन्स हैं तो जूसर के लिए इसे एक पर करना है और ज्यादा दिन नहीं चलाना है साथ में वायर है तो वायर की जो लंबाई है वे भी काफी अच्छी है टैप भी इसमें निकलती है तो राउंड घुमाएंगे तो ये बहार निकल जाएगी और वापिस प्रैस किया और राउंड घुमाएंगे तो ये अंदर के साइड चली गई तो निकालते हैं गाजर का जूस सबसे पहले आपको जूसर के सभी पार्ट्स को अच्छे से वाश कर लेना है तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि अगर आप गाजर पूरी साबुत गाजर इसमें डालते हैं तो उससे क्या फरक पड़ता है जूस में और इसको हम चोटे-चोटे टुगडो में काट कर डालते है तो इससे क्या फरक पड़ता है तो ये देखिए साबुत गाजर अगर आप डालेंगे और जूस निकालने की कोशिश करेंगे तो जूस्टा की हमातरा होगी काफि कम क्या काफ़ी कम मात्रा में जूसर दिखलेगा तो यह देखिए मैंने इसमें तीन चार गाजर डाली थी अभी हम इसमें देखिए छोटे-छोटे टुकडे करकर गाजर की डालेंगे बिल्कुल इस तरीके से तो देखिए हाफ ग्लास इसमें जूस का आ चुका है तो आपको यह ध्यान रखना है कि जब भी आप किसी हाट चीज का जूस निकालें तो उसे आप टुकडों में पहले काटें फिर जूस निकालें पूरा पल्प है वह अलग कंटेनर में आ चुका है एकदम पूरी गाजर एकदम मैश हो चुकी है कुछ भी नहीं बचा है एकदम ड्राए बची है गाजर यह देखिए एकदम से कंटेनर में अलग से एकदम सूखा हुआ तो अब हम ओरेंजिस का जूस निकालते है तो ओरेंज तो वैसे काफिजूसी होता ए तो इसे हमें टुकडों में डिवाइड नहीं करना है टुकडों में नहीं काटना बलकि इसे साबुती डाल दीजिए, इसका जूस भी काफी मादरा में निकलता है, बिल्कुल दबाना है बस, वन पर करना है स्विच को, वाव, यह देखें, तो मैंने इसमें ओरेंजेस लिए थे, तो उससे हाफ क्लास से ज्यादा यह है, जूस निकल चुका है, बिल्कुल मी पीठा, और एकदम प्योर, जूस निकल कर एकदम तैयार है, तो देखा आपने यह फिलिप्स का जूसर कितने काम का है, अंदर से देखें, इसके जो बीच है, वह भी इसमें नहीं पीसे है, वड़ना जो जूसर मिक्सर ग्राइंडर होते हैं, उनमें जब हम जूस निकालत हैं, तो वह एकदम कडवे बनते हैं, क्योंकि उसमें पीच भी पिस जाते हैं, तो आज हमने देखा कि फिलिप्स का जूसर कैसे काम करता है, अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो, चैनल अच्छा लगा हो, तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सबिस्क्राइब, ज जरूर करें,